हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं फ़राह खान। आज हम बनाएंगे makai ki roti, जो कि मेरी मम्मी जी बना रही हैं, और आज हम सीखेंगे कैसे बनाते हैं makka ki roti. ये देखिए, हमने आधा किलो मक्का का आटा ले लिया है, आधा किलो से साढ़े सात सौ ग्राम। उसके अंदर हम पहले नमक मिलाएंगे टेस्ट के अनुसार। देखिए, हमने मिला दिया है और हमने एक एक लीटर, एक से डेढ़ लीटर पानी एक तपेली में बॉईल करके पहले से ही रख लिया था। ये बॉईल करके हम पानी इसके अंदर हमेशा गर्म पानी ही मिक्स करना है। और हमने वाइट मक्का ली है। ये देखिए, हमने एक से डेढ़ लीटर पानी इसके अंदर मिक्स करेंगे हम, और थोड़ा थोड़ा पानी मिक्स करते जाएंगे। और ये स्पैचुला की मदद से हम इसे मिक्स करेंगे, या तविथा भी कह सकते हैं इसको। तविथे की हेल्प से हम थोड़ा थोड़ा इसमें आटा मिलाते जाएंगे गर्म पानी में। ये देखिए, इस तरह से पानी गर्म है इसलिए हमें हाथ से नहीं मिलाना है, ध्यान रखना है। ये देखिए, ये पूरा आटा हम अच्छे से मिक्स कर देंगे पानी से। अब ये पूरे आटे को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसको एक तरफ कर कर हाथ से दबा देंगे ताकि जो आटे में जो हमने गर्म पानी की गर्माई है वो ख़त्म ना हो। अब ये देखिए, जितना हमें आटा एक रोटी के लिए जितना हमें लगता है लोआ, उतना हम आटा ले लेंगे, बाकी को हाथ से पैक कर देंगे। अब ये पूरे आटे को हम हाथ से मसलेंगे अच्छी तरह से। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा पानी लगाकर हमें मसलना है। ये अच्छी तरह से मसलना चाहिए ताकि उसमें लचीलापन आ जाए, उसमें सब एयर में मिक्स हो जाए, ताकि उसके अंदर makai के आटे के अंदर और एक लोच सा आ जाए कि हम उसे हाथ पे फैलाएं तो वो टूटे ना। देखिए, इस तरह से हम अब इसे हाथ से बैंड अप करते जाएंगे और एक ही हाथ से बना रहे हैं हम। ये देखिएगा, पूरा हमने इसको मसला भी एक हाथ से, गोल भी बनाया है। अब हम हाथ में लेकर इसे बढ़ाएंगे। पहले हम लेफ़्ट हाथ से इसे बढ़ाते हैं और राइट हाथ से इसे घुमाते जाएंगे। ये देखिए, थोड़ा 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 धीरे धीरे करना है। वो फिंगरप्रिंट्स से पीछे डिज़ाइन बनेगी और आगे हथेली से दबाना है और राइट हैंड से हम अंगूठे से दबाएंगे। अब देखिए, अब हम राइट हैंड वाले इससे फिंगरप्रिंट्स, ये देखिए किस तरह से दोनों हाथों से इसको पानी लेकर बनाते जा रहे हैं। अब हम राइट हैंड से अंगूठे से दबाएंगे और लेफ़्ट हैंड से हाथ को ऐसे ऐसे घुमाते जाएंगे और हमारी रोटी बढ़ती जाएगी। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से, और उस पर फिंगरप्रिंट्स की डिज़ाइन भी बहुत अच्छी बन रही है। जब ये डिज़ाइन हमें अभी नहीं दिखती है, जब रोटी सिकती है तो उसके ऊपर पूरे डिज़ाइन आती है। और ये अब हम रोटी की को ठिकरी के ऊपर सेकेंगे, जो कि आप कुम्हार के पास अवेलेबल रहती है, मिट्टी का तवा बोल सकते हैं आप इसे, और देसी भाषा में इसे ठिकरी बोलते हैं, जिसके ऊपर मक्का की रोटियां बनती हैं। ये आपको कहीं भी अवेलेबल होगा, किसी भी कुम्हार के पास जिसके पास मटके मिलते हैं, या कुम्हार वाड़े में। ये देखिए, ये रोटी हमारी लगभग कंप्लीट हो चुकी है। ये सब तरह से इसका शेप एक जैसा है, जहाँ से फट रही है उसे हम मिक्स करके अच्छे से मिला देंगे और इस तरह से हाथ पर बढ़ा लेंगे। हमारी ठिकरी पहले से ही मीडियम आंच पर अच्छी गर्म होना चाहिए। अब देखिए, हम इसको साफ़ कर लेंगे, गरम करा है तो हमने कपड़े से। अब फिर अब हम इसके अंदर रोटी डालेंगे। ध्यान रखिए, धीरे से डालें, ज़ोर से ना डालें ताकि हमारी रोटी बीच में से फूले ना। इस चीज़ का हमें बिल्कुल ध्यान रखना है।
अब हमें इसे तेज़ आंच पर ही पकाना है। ठिकरी के अंदर हम रोटी बनाते हैं तो इसे तेज़ आंच पर ही पकाना है। इसे बिल्कुल धीमा नहीं करना है, क्योंकि अगर धीमा कर देंगे हम तो हमारी रोटी कड़क हो जाएगी। ये देखिए हमारी रोटी कम से कम एक तरफ से सिकने आई होगी। हम इसे स्पैचुला की मदद से देखेंगे। ये देखिए, और हमारी रोटी में बिल्कुल भी जो अब हमने डाली है तो बिल्कुल फूला नहीं है। अगर वो फूल जाता है तो रोटी अच्छी नहीं सिकती, इसलिए हमें धीरे से डालना है रोटी ठिकरी के ऊपर। अब ये देखिए हम तवीथे की हेल्प से इसको पलटेंगे। तवीथे पर पहले थोड़ा सा पानी लगा ले, फिर उसके बाद रोटी के नीचे। ये देखिए लाइट ब्राउन लाइट ब्राउन हो चुका है एक तरफ से, गोल्डन गोल्डन। और ये हमारी फिंगरप्रिंट्स की डिज़ाइन किस तरह से उभर कर आई है सिकने के बाद रोटी के ऊपर, ये देखिए। अब हम इसी तरह से रोटी को दूसरी तरफ से भी सेकेंगे और फिर जब ये दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाए तो दो इसके जो किनारे रहते हैं थोड़ी थोड़ी, वो फिर हम पलट कर फिर से सेकेंगे। तो इस तरह से ये हमारी पूरी रोटी सिक जाएगी। ये देखिए ये हमारी दोनों तरफ से रोटी सिक चुकी है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।